तेक बार्फे स्वागत है आपका बावा रमजल सुगाज़ देव पॉलिटेक्निक पटना रसड़ा बलिया अनलाइन क्लास में दोस्त कमपाश सर्वे चल रहा है कमपाश सर्वे में आज हमाज का निमेरिकल क्लास चलाएंगे निमेरिकल कलास में पहला कोशन रहेड़ा WCB को QB में परिवर्थित कीजिए यानि Whole Circle Bearing System को Coordinal Bearing System में परिवर्थित करना है फिर उसके बाद बताएंगे कि RV याथवा QB को WCB में बदलिए यानि Reduce Bearing याथवा Coordinal Bearing System को Whole Circle Bearing System में चेंज करना है आरवी और QB बात एक ही होती है आई यह पहला कोशन आपको दिया है देखिए 65 डिगरी 20 मिनट उसको आपको यह WCB में दिया है और QB में परिवर्थित करना है सबसे पहला क्या करेंगे कि कि किस कॉडिनेट में है यह पका करेंगे ठीक है देखिए यह दिया WCB में आप जानते हैं कि यह 90 डिगरी का क्यों बनता है और यह 65 डिगरी 20 में प्रसंच तुर्थांस में होगा मान लिजी कि यह OA सरवे रेखा है और इसका WCB में जो मान दिया है वो 65 डिगरी 20 मिनट दिया है आपको किस में मताना है QB में QB में हम क्या करते हैं कि डिग बिंदू लगाते हैं नियम समझ लिजीएगा OA सरवे रेखा है अगर नार्थ के पास है तो सबसे परहले नार्थ लेंगे सबसे पहले देखिए OA किसे पास है, नार्थ के कि साउथ के, तो आप कहेंगे नार्थ के पास है, लिख लेंगे नार्थ, देखिए नार्थ से 65 डिगरी ही बना रही है, इससे जढ़ा बनेगा नुम, तो नार्थ ले लेंगे कितना, पायंशाच डिगरी बीस मीनदफ अब लिखेंगे इस्ट या वेस्ट देखें इस्ट के नजदीक है इस्ट के नजदीक है तो आप लिखरेंगे इस्ट एक मठाद हमने साड़ी में बताया था कि प्रत्थम से तुर्थाणश में क्योभी और डूसी वी का मान सेम होता है दो दूसरा कोशन देखिए दूसरा दिया है आपका 141 डिग्री 40 मिनट 141 डिग्री 40 मिनट WCV में क्यूबी में ग्याद करना है तो सबसे पहले हम चतुर्थांस बनाएंगे किस चतुर्थांस में है पहला खाना जो होता है दूसरे चतुर्थांस में है तो मालेजिए कि यही ओ यह है डाव्लू सी्वी में माण ये दिया है आपका 141 डिग्री 40 मिनट अब दिखिया क्या करते हैं आप हमने बताया कि यह रेखा या तो नार्थ के पास होगा सौट के पास होगे तो पहली चेक करेंगे तो किस पास है दिखें साउड के पास है साओ के पास है सबसे परस आउप लिख लिए अब यह कितना इंगल होगा आप जानते हैं कि यह टोटल 180 होता है यानि 180 डिग्री जीरो मिनट होके आमाल लिए 180 डिग्री ही है उसमें से अगर 141 डिग्री 40 मिनट घटा देंगे तो यह वाला इंगल आपका निकल जाएगा ठीक है और यह एंगल आपका आएगा 20 मिनट यह और 38 डिग्री यह ठीक है घटा लेंगे घटाना जानते हैं न कि एक डिग्री में 60 मिनट होता है एक डिग्री अगर इधर लेंगे तो 60 मिनट हो जाएगा शार से 40 पीस गया जिसे सिय घटा लेंगे यानि आगे आपका 38 डिग्री पीट के पास हो यह घट autreना साउथ के dot辛क के बेंगे तो देखी ये रेखा क्या है, इस्ट के पास है नहीं, हम इस्ट लीख लेंगे, ठीक है, आई ये तिसरा question देखते हैं, ये दुसरा question था आपका, ठीक है, दुसरा question था, देखी एक 114 degree 4.8 दिया हुआ है, वो ही हमने लगाया है, ये डाबू सी भी में मान दिया है, हमने QB में इसको चेंज कर दिया है ठीक आई ये देखते हैं क्वेशन नंबर तीसरा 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 दिया है 211 डिग्री 211 डिग्री तीस मीनट ठीक है सबसे पहले हम देखें कि एक किस क्वाडिन एक में है नार्थ साउथ इस और यह हो गया वेच्ट 211 डिग्री दिखिए यह बता है 211 सी उसके बाद लागबगी तीसरे चत्व ठांस में है मानली जीए ओ एक क्यूबी में दिया है यानि एक एंगल दिया है हो जाएगा 211 डिग्री 30 मीनट आपको क्या करना है कि सबसे पहले आप क्यूबी में ग्याद करेंगे यानि क्यूबी अगर हम 211 डिग्री 30 मीनट में आप 180 मीनट ही हो जाएगा अगर इसको आप भटाते हैं तो इसका मान आपका आएगा और तीस सवाल है तीसरा सवाल का आएगा अपका 31 डिग्री 30 मीनट ठीक है कितना आएगा 31 डिग्री 30 मीनट घड़ाने के बाद आपको क्यूबी में लिखना है तो क्यूबी में कैसे लिखते है सबसे पर दिख बिंदू साउथ लिखेंगे फिर एंगल आया कितना 31 डिग्री 30 मीनट लास्ट में इस्ट लिखेंगे या वेस्ट देखिए ये रेखा जो है यह वाला ओ वेस्ट के पास है यानि आप लिख समझ में आएगा डारेक्ट अपनी मेरिकल देखेंगे तो साइथ निव बच्चे को ना समझ में आया इसलिए आप ध्यान से पहले पिछला देखके ही निमेरिकल देखिएगा चौथा कोश्चन दिया है 349 दिगरी 10 मीनत सबसे पहले देखे WCB में दिया है QB में हमको चेंज करना है ठीका सबसे पहले देखेंगे की 60 थांस में होगा यहां सका आता है 270 यानि आ जाएगा 47 थांस में यही है और यह दिया है आपका O A माल लिए रेखा कोई असर वे उसका WCB में दिया है यह वाला एंगल आपको दिया है कितना 349 दिगरी 10 मीनत आपको QB में बताना है यह वाला एंगल करना होगा QB में क्योंकि सबसे पहले O A जो है नार्थ के पास है तो हम दिखेंगे नार्थ यह वाला एंगल कितना होगा तो इसको घडानेंगे 307 दिखिए टोटल जो होता ह तीन सो साथ में अगर तीन सो उन्चास दिगरी 10 मीनत घडा देंगे तो यह वाला एंगल आ जाएगा तो वही घडा लिए 360 दिगरी ठीक है किसना 349 दिगरी 10 मीनत हम बताए कि एक डिगरी में 60 मीनत का पूल बनता है तो एक डिगरी यहां ले लेंगे तो मीनत में कितना हो जाएगा साथ साथ में से दस गया आप कहेंगे पचास मीनत हो जाएगा ठीक यहां 69 हो गया 69 का मतलब कि आपको हो जाएगा से दस डिगरी ठीक है देख लिजेगा अनि आप पहले नार्थ लिखें फिर बीच का एंगल यह वाला लिखेंगे तो यह सोरी है डिगरी में है 10 दिगरी पचास मीनत अब इस्ट या वेस्ट लिखेंगे देखेंगे यही आपका जाएगा मांजो वह आएगा ट्यूबी में तो यह चीज़ देखना है ठीक अब आईए देखते हैं अगर आप साड़ी के आपकर लेंगे तो साड़े से भी अच्छे से लगा सकते हैं आई दीगरी में टीट करना सबसे पहला दिखिए की फिर किस्त कॉणिएट में हुझने बताया थाकि अधाएग फिर स्यवनय व्यूद्वीय कमान बराबबर बहता है कि आईए देखते हैं नार्थ साओग इस एस श्त यह किनार्थ और इस यह नार्थ से बढ़ना है कितना और प्रावलूस ने लगता है शिर्प एंगल लिख देते हैं याई प्रत्बधाइन में याजिए प्रत्त पूर्फान्स नहीं यह जो लिख दिया आपका आप लूस्ती भी में आएगा ठीका तुसी ठाका आगे देखने देखने दुसरा कोर्षन दिया है आपका साउथ 30 डिग्री साउथ 30 डिग्री आपका दिया है 35 मीनट इस्ट ठीका सबसे पर देख लिजे कि शतुर्थांस में है तो साउथ से बढ़ेंगे 30 डिग्री साउथ से बढ़ना कि इस्ट के तरह यानि लगभग यही आएगा देखिए हमने साउथ से बढ़ना इस्टाट किया कितना करते हैंДа और तीर से बढ़ना थिस्टिंग्री पैंटीस मीनट अगर घटा देंगे तो आपका एंजवर आ जाए यानि यहां से एक डिगरी तो 60 में से 35 गया 25 यहां से आपका बचेगा आपको घटाएंगे 189 में 30 कितना घटाएंगे 119 में जब 30 रटा ही है तो आपका आएगा 149 डिगरी 25 मिनर्ट यानि आप लिख देंगे आपके 149 डिगरी 25 मिनर्ट यह आपका जो मान आएगा वो आएगा WCV ने चीका? WCV की बात हो गई? आईए अब देखते हैं तीसरा कोश्चन है 211 डिगरी 30 मिनर्ट तीसरा सॉरी दूसरा हमने अभी लागा आप किसरा देखिए ही हम यह उसमें का देख लिया है आईए यह बढ़ा ले देखना है साउथ सोलर डिगरी 10 मिनर्ट वेस्ट देख लिए किस्चन तो ठांस में है सबसे पहले तो चेक यही करना है ठीका? देखिए साउथ से साउथ यह है साउथ के तरफ वेस्ट के तरफ बढ़ना है कितना? सोलर डिगरी इधार साउथ कितना बड़े है? सोलर डिगरी 10 मिनर्ट वेस्ट हुआ यानि थरफ बढ़नीट में आया ठीक अब देखिए क्या करना है आपको डावलो सीवी में जात करना है यानि यह वाला एंगल जात करना है कुछ नहीं करना है यह एंगल देखे टोटल ए दता है 180 में 180 डिगरी में अगर आप 16 डिगरी में 10 मिनर्ट जोड देगे से टोटल एंगल आजाएगा संदाबू में मान आ कि हमने इससे पहले पिछले विडियों में बताया है कि यह कैसे निकलता है वो ज़रूर देख लिजेगा तभी नहीं मेरिकां आपको समझ में आएगा आए देखते हैं आज का राक्षाव चौथा देखिए नाथ असी डिग्री उसके अब आद 15 मिनट वेश्ट दिया है क्यों वी में दिया है डाबलू सीवी में निकालना है डाबलू सीवी में पहरा सबसे पहले देख लेंगे की स्कॉर्डिंट में है नाथ साउथ एस्ट और वेश्ट आए देखते हैं नाथ से बढ़ना है किधर वेश्ट की तरफ तरफ लगबग यहीं एंगल दिया है माली जी यह वह वह इसका मान आया है और ती डिग्री 15 मिनट कह रहा है कि डाबलू सीवी में गयात करिया डाबलू सीवी का मतलब है क्लाक वए शंजाएंगे र उसमें से 80 दिग्री 15 मिट घटा देंगे इसवाला इंगा आजा गया तो आप त्यूलियर कि पर आप कितना बचा टीण सो उसर्थ डिग्री खटाएंगे तो तो आपका इंसर आएगा 289 डिग्री क्यों 389 में से अगर 80 घटाएंगे तो 299 आएगा तो 289 डिग्री और इसी यही मान आपका आजाएगा 289 डिग्री 45 मिनट का जो होगा डाबगु सीवी में इसने आएगा डाबगु सीवी में तो दोस्त आज यह चेंज करना थन ऐसे इस तरह से लगाते हैं डाबगु सीवी और कीवी में चेंज करते हैं जैसे लाग्ट स्वाल हम अगर देख लहें तो मान लिए यह देदिया 20 डिग्री 40 मिनट पहचानिए कि यह कि स्मय है यह कोई दित्विंदू नहीं लगा है यानि यह किसमय है डाबडु सीवी में है कि को twin winning change करना है तो सबसे पहले क्योने चेंज कर lattice में है नार्भ साउथ इस्ट और वेस्ट तेके 20 डीग्री यहाएगा यानि प्रत्थान तो हमने प्रत्रों चतु होता है सिर्फ क्यूबी में डिक में लगा देते हैं और डाबू सीवी में सिर्फ एंगल लिखा रहता है ठीक तो यानि इसको लिखना होगा सो सबसे पहला लिखेंगे नार्थ कितना यह अंगल है 20 डिगरी 20 डिगरी 40 मिनट ठीक है इसी को आफ लिखेंगे इस तरह से आज का लिखेंगे फिर आगे पढ़ना है आपको बेरिंग निकालने की बात और आएगी लेकिन अगर आज का क्लास आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और सस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद आज के लिए इतना लिखेंगे